Welcome to the stream guys. यहाँ पे कुछ स्लॉट्स इधर उधर लॉट करने पड़े, इसलिए थोड़ा लेट हो गया, बट काफ़ी सारी टीम आप देख सकते हो बीच में नहीं आई है, इधर उधर बैठना पड़ा है। थोड़ा सा आखिरी आखिरी टाइम पे लोग बताते हैं ना, इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है जल्दी जल्दी नई नई टीम्स को बताने के लिए जो वेटिंग करके रहती है। तो उसके लिए प्लीज़ यहाँ सात बजे से पहले बताने की कोशिश करो, नहीं तो ये थोड़ा सा यूजुअल डिले होगा ही। क्या करूँ मैं इसमें बताऊँ ना, आखिरी टाइम पे यहाँ पे दो स्क्वाड बैक ऑफ कर गई और मेरे को फिर दो नए स्लॉट्स देने पड़ गए, that's why. बाकी यहाँ पे छोड़ो ये सब फालतू की बातें, यहाँ पे गेम स्टार्ट करते हैं और आज की स्लॉट लिस्ट में आपको बता देता हूँ। टीम ई एस सी यहाँ पे हम लोग को देखने मिल रही है थर्ड स्लॉट पे, फोर्थ पे थर्टीन ब्लड लाइन्स, फाइव पे टीम ओबे, सिक्स पे सूजी, सेवन पे ब्रूजर्स, एट पे लॉकडाउन, इलेवन नाइन पे हर्सी, टेन पे टीम ऑर्चिड, इलेवन पे टीम एन एस जी, ट्वेल्व पे टीम के फैंटास्टिक स्पोर्ट्स आने वाली थी। I don't know they have come और नॉट, क्योंकि यहाँ पे लास्ट टाइम में इन्हें स्लॉट चेंज किया गया। थर्टीन पे टीम थंडर, फोर्टीन पे टीम माइनस, फिफ्टीन पे G T X gang, sixteen पे यहाँ पे देखने मिल रही है हम लोग को टीम टॉन, सेवनटीन पे फोर आर्म्स, एटीन पे टीम तांडव, नाइनटीन पे टीम ए एल जी, ट्वेंटी पे टीम हॉक, ट्वेंटी वन पे एक्सट्रीम ई स्पोर्ट्स, ट्वेंटी टू पे मिस्टीरियस, ट्वेंटी थ्री पे गली बॉयज़, ट्वेंटी फोर पे टीम मेहम और ट्वेंटी फाइव पे एज यूजुअल टोटल वॉर यहाँ पे आते हुए देखने मिल रही है ई एस सी की स्क्वाड। आज काफ़ी दिनों बाद हमारा कस्टम खेलते हुए थर्टीन ब्लड लाइन्स के साथ भी देखना होगा कुछ कमाल करके दिखा पाते हैं कि नहीं। सूजी की स्क्वाड काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा कल, नो डाउट चिकन डिनर लेके गई थी, काफ़ी अच्छा गेम प्ले रहा था बंदों का। और लेट्स सी यहाँ पे क्या कमाल करके दिखा पाती है स्क्वाड्स। यहाँ पे कुछ नए स्क्वाड्स यहाँ पे उभर के आते हैं या फिर पिछला यहाँ पे कंटिन्यू होती हुई वैसे ही टीम में हम और कुछ का स्क्वाड यहाँ जो अधिकतर चिकन डिनर ले जा रही है आज, देखते हैं क्या यहाँ पे स्ट्रीक कंटिन्यू कर पाती है या नहीं। ई एस सी की स्क्वाड यहाँ पे नो डाउट जॉर्जो की सिटी का ड्रॉप लेते हुए एज यूजुअल मेहम की स्क्वाड भी यहाँ पे अर्ली ड्रॉप लिया है और अभी के लिए जॉर्जो जाते हुए देखने मिल सकती है। बूम बाम फाइट्स हो सकती है यहाँ पे ऊपर में काफ़ी सारी स्क्वाड जॉर्जो की सिटी के तरफ ड्रॉप लेते हुए और क्या पता यहाँ पे क्या होने वाला है। फिलहाल यहाँ पे ऊपर में चेक करते हुए बंदे और ई एस सी की स्क्वाड यहाँ पे ड्रॉप ले चुकी है। थोड़ा सा यहाँ rendering issue as usual, but game जैसे जैसे चलते जाएगा यहाँ पे गेम मतलब बनते जाएगा, टेंशन की बात नहीं है। फिलहाल के लिए यहाँ पे काफ़ी सारी स्क्वाड हम लोग को जॉर्जो में देखने मिल रही है। गली बॉयज़ की स्क्वाड यहाँ पे आते हुए फिलहाल के लिए पीछे में वन ट्वेंटी वन की स्क्वाड यहाँ पे फॉल बैक करने की कोशिश करिए। एक्सट्रीम स्पोर्ट्स ओपन से पाएंगे एमी वे, नो डाउट यहाँ पे स्प्रे देने की कोशिश करनी चाहिए थी अभी तक के लिए। I don't know why he is shooting right now, but यहाँ पे शॉट्स लेके यहाँ पे किल्स निकाले जा सकते थे, स्पॉट नहीं किया उनको आई थिंक. बट अभी के लिए यहाँ पे ई एस सी की स्क्वाड उनका स्वागत करने के लिए सामने में बैठी हुई है और एक्सट्रीम ई स्पोर्ट्स के फोर आर्म्स के क्रिएटर्स ने वहाँ पे नॉक निकाला है। लेट्स सी फोर आर्म्स की स्क्वाड यहाँ पे ओके सेवेंटी नंबर स्लॉट में और अभी के लिए उनके पास मूव करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी।
पिस्तौल से I think knock किया था। अभी के लिए कट्टे के साथ यहाँ पे घूमते हुए कट्टा इनके हाथ में। सामने में यहाँ पे देखने मिल रहे हैं हम लोग को स्नो यहाँ पे नॉक पड़े हुए राखा यहाँ पे पीछे में देखने मिल रहे हैं। और I don't know ऐसी स्लॉट कैसे बनी हर्सी की स्क्वाड और जीटीएक्स की स्क्वाड यहाँ पे कंबाइन होते हुए। फिलहाल के लिए यहाँ पे एक और बंदे का नॉक निकाल लिया है स्नो को वहाँ पे फिनिश ऑफ करते हुए हवस के बुके को भी यहाँ पे जल्दी से वाइप करने की कोशिश की जाएगी। लेवी यहाँ पे काफ़ी लो ऊपर में हम लोग को दिखने मिल रहा है लीजन, सामने में यहाँ पे प्ले बॉय रवि देखने मिल रहे हैं, मतलब सब यहाँ पे प्ले बॉय ईएससी के बंदे ने वहाँ पे राम टेके को डाउन किया, जैंक ने यहाँ पे सुमित ने यहाँ पे डाउन किया, जैंक ने फिनिश किया, इंस्टेंट फिनिश। यहाँ पे गन्स नहीं होंगे उनके पास फिलहाल के लिए। यहाँ पे एक लौते बंदे बचते तो इनको लीव करके वापस we will move to the extreme sports fight. और डार्क सोल यहाँ पे काफ़ी लो बचते हुए U M P forty five इनके पास देखने मिल रही है। वन मैन आर्मी यहाँ पे थोड़ा सा वाइड देखने मिल रहे हैं उनसे थोड़े से दूर फिलहाल के लिए। आगे काई तो पीछे कुआ, अभी इनको कहीं ना कहीं मूव करना होगा पीछे यहाँ पे। और काफ़ी अच्छा शॉट डिबाला का, बट वहाँ पे टोटल वॉर ने नॉक किया है और थंडर को यहाँ पे फिनिश ऑफ करते हुए लिपोका में ये फाइट चलती हुई फिलहाल के लिए वन मैन आर्मी यहाँ पे आगे इनिशिएटिव लेने की कोशिश, नो डाउट यहाँ पे पिस्तौल था इनके पास और आगे वाले पास एम सिक्सटीन डिबाला यहाँ पे नॉक निकालते हुए। और फिलहाल के लिए आखिरी बंदे डार्क सोल बचे हुए हैं। देखना होगा यहाँ पे कितने देर तक सर्वाइव कर पाएंगे, क्योंकि अब यहाँ पे रश फुल ऑन रश हो गया है। दो बंदे यहाँ पे घुसने की कोशिश करेंगे, लाचार यहाँ पे बंदे पड़े हुए हैं और वाइप हो चुके हैं यहाँ पे। डार्क सोल भी फिलहाल के लिए किल्स यहाँ पे काफ़ी सारी निकाल चुके हैं बंदे। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे साउंड मैंने देना भूल गया था और let's see कल काफ़ी कम साउंड आ रहा था तो आज इतना I think ठीक होगा। और सामने यहाँ पे बंदे अभी भी फाइट्स हो रही थी। टोटल वॉर की स्क्वाड के पास हम लोग मूव करने की कोशिश करते हैं। फिलहाल एक दो किल निकाल चुके हैं बंदे और we are down to eighteen teams और अभी इनका रास्ता पूरा खाली दिख रहा है। लिपोका में इजीली लूट करते हुए कार ninety eight one ninety eight यहाँ पे चलाते हुए देखने मिल रहे हैं फिलहाल के लिए। और सैजल यहाँ पे फॉल बैक करते हुए ओके अपने स्क्वाड से रिक्रूट होते हैं। टीम नंबर फोर्टीन यहाँ पे टीम माइनस भी देखने मिल रही है क्लोज में और अभी के लिए यहाँ पे कोई भी फाइट एंगेज नहीं होगी। फोर आर्म्स की स्क्वाड अभी भी फाइट लेते हुए देखने मिल रही है, अभी तक फिनिश नहीं किया टीम नंबर नाइन को। और दो बंदे यहाँ पे I think है, राका यहाँ पे बचे हुए हैं और राइट साइड में हम लोग को एक और बंदे देखने मिल रहे हैं। फिलहाल के लिए राका के ऊपर रश करने की कोशिश, प्ले बॉय रवि यहाँ पे आराम से होल्ड करते हुए क्रेटॉस को पिकअप करने की कोशिश हो सकती है उनकी। फिलहाल के लिए क्रेटॉस भी यहाँ पे एंगल बनाए हुए, बट यहाँ पे प्ले बॉय रवि का यहाँ इनको इनके पास है नहीं। ऊपर से जंप करके राइट साइड पे जंप करने की कोशिश की जाएगी। फिलहाल के लिए यहाँ पे रवि का पर्सपेक्टिव देखना होगा, अभी तक के लिए कोई भी शॉट नहीं लिया, एक ही और सेकेंड लेवल की यहाँ पे हेलमेट देखने मिल रही है but without vest he is right now. और ईएससी के बंदे ने वहाँ पे रफ्तार को नॉक किया है और अभी के लिए एयर ड्रॉप के पास में फाइट देखने मिल रही है हम लोग को।
थोड़ा सा यहाँ पे वाईफाई का प्रॉब्लम आया, बट यहाँ पे बुचर ने वहाँ पे रोहित को नॉक निकाला है और अभी के लिए थोड़ी सी लोडिंग इनका वेट। और जैंक यहाँ पे एमीवे पे क्लोजिंग करते हुए स्निकिंग कर लिया, काफ़ी अच्छा है यहाँ पे दिखाते हुए गेम प्ले और स्प्रे डालने की कोशिश और नो डाउट यहाँ पे डाउन करेंगे। गली बॉय की स्क्वाड को वाइप कर दिया, छः किल निकाल चुकी है यहाँ पे ईएससी की squad is full on aggression right now. आगे मूव करके थर्टीन की स्क्वाड यहाँ thirteen blood line complete squad glitch vehicle में मूव करते हुए I think so, but इनकी स्क्वाड से यहाँ पे रिक्रूट होने की ज़रूरत। वो चिंकी में यहाँ पे देखने मिल रहा है हम लोग को दो स्क्वाड, टीम नंबर सिक्स यहाँ पे ओके सूजी की स्क्वाड यहाँ पे है। फोर आर्म्स के लेवी ने वहाँ पे राका को नॉक किया है। अभी के लिए मिस्टीरियस की स्क्वाड की फाइट चलती है, काफ़ी यहाँ पे बैलेंस फाइट मैं बोलूँगा, दोनों स्क्वाड काफ़ी दमदार। सामने में सूजी के पेन देखने मिल रहे हैं, अभी के लिए एंटी फ्लैंक में बैठे हुए हैं। थोड़ा सा यहाँ पे ग्लिच आता हुआ क्योंकि वाईफाई चले गया था, बट let's see यहाँ पे क्या होता है। थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है guys, I don't know why, but मैं थोड़ा सा यहाँ पे स्विच करके वापस से ठीक करने की कोशिश करता हूँ। फिर क्या वाईफाई, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है वाईफाई पे। सो वापस we are switch to mobile data और let's see यहाँ पे क्या मूवमेंट वूवमेंट। यहाँ पे शॉर्ट्स आने स्टार्ट हो चुके हैं फिलहाल के लिए और शॉर्ट्स यहाँ पे मिस्टर परफेक्ट को कनेक्ट होता हुआ हील करने की ज़रूरत मिस्टर परफेक्ट को। अभी के लिए यहाँ पे मिस्टीरियस की स्क्वाड एक जगह फंस चुकी है, but seven sec magic OP यहाँ पे देखने मिले सूजी की स्क्वाड से I don't know, यहाँ पे पहली बार इनको मैंने देखा है। फिलहाल के लिए डेड शॉट यहाँ पे राइट साइड से स्पॉट करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पे सारी स्क्वाड रोटेट कर चुकी है। ब्रूट गेमिंग यहाँ पे क्लोजिंग करते हुए थ्री स्टोरी यहाँ पे होल्ड करने की कोशिश की जाएगी, ऊपर से एंगल बनाने की कोशिश की जा सकती है यहाँ पे सूजी की स्क्वाड से और सारे ही बंदे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे एकोमोडेटेड हैं। ऊपर में आ चुके हैं ब्रूट गेमिंग और यहाँ पे नेट ट्राई किया जा सकता है, काफ़ी अच्छा ये नेट होगा नो डाउट, क्योंकि यहाँ पे बंदे काफ़ी गलत सीन होता हुआ नेट यहाँ पे पड़ेगा और फिनिश किया है यहाँ पे फिनिश, बट नीचे बचे हुए थे तो इसलिए यहाँ पे बचते हुए फिलहाल के लिए। और अभी यहाँ पे थोड़ा सा आगे जाने की कोशिश की जाएगी। मिस्टर परफेक्ट यहाँ पे नीचे में बचे हुए with I N D Tanit brute gaming angle निकालने की कोशिश, बट डैश शॉट यहाँ पे एंटी फ्लैंक पे बैठा हुआ था, काफ़ी अच्छा स्प्रे डाउन। आगे में सूजी हिटमैन ओपी यहाँ पे बचाने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे ब्रूट गेमिंग को बचाना डिफिकल्ट का सा सिचुएशन है, but let's see what his squad will make up to it. और अभी के लिए यहाँ पे मैजिक्स ओपी एंगल बनाए रखे हुए ब्रूट गेमिंग को यहाँ पे रिवाइव देने की ज़रूरत, पीछे आने का कॉल आ चुका है उनको, बट यहाँ पे देखना होगा मिस्टर परफेक्ट क्लोजिंग नहीं कर रहे हैं अभी तक, तो कोई डिफिकल्टी होने वाली नहीं। ब्रूट गेमिंग यहाँ पे धीरे धीरे फॉल बैक करते हुए तनिष्क यहाँ पे आ चुके हैं, फिनिश करने की कोशिश की जा सकती है उनके द्वारा, बट अच्छा सा स्प्रे आता हुआ दोनों ही साइड से। रूट गेमिंग को यहाँ पे डाउन नहीं करने देंगे और काफ़ी लो यहाँ पे डेड शॉट देखने मिले। सूजी के पेन को वहाँ पे डेड शॉट ने नॉक किया है और डेड शॉट यहाँ पे काफ़ी अच्छा स्टैंड लेते हुए अपनी टीम के लिए। मिस्टर परफेक्ट यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ गए, स्प्रे करने की कोशिश करेंगे और ब्रूट गेमिंग को यहाँ पे रिवाइव दे दिया गया है और स्प्रे डाउन कर दिया है यहाँ पे। सेवन सेक मैजिक्स ओपी ने अभी के लिए यहाँ पे डेड शॉट और तनिष आगे आते हुए स्प्रे डाउन करने की कोशिश और सूजी के हिटमैन ने यहाँ पे डेड शॉट को नॉक किया है। आखिरी बंदे I think यहाँ पे बचते हैं I N D Tanish. Let's see यहाँ पे क्या कमाल करके दिखा पाते हैं। रिवाइव मिल चुका है यहाँ बंदे को। सेवन सेकेंड मैजिक्स ओपी को यहाँ पे डाउन किया, अभी के लिए नेड आता हुआ, बट ये नेड I don't think यहाँ पे let's see connect होता है कि नहीं। तनिष यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पैनिक सिचुएशन में अभी के लिए सेवन सेकेंड मैजिक और पेन यहाँ पे नॉक पड़े हुए हैं। ब्रूट गेमिंग यहाँ पे इनिशिएटिव लेते हुए तनिष यहाँ पे काफ़ी अच्छा होल्ड किया हुआ है। फिलहाल के दोनों बंदे इनके ब्लीड होते हुए लेफ्ट साइड का यहाँ पे देखने मिल रहा है बंदा नेड करते हुए अभी के लिए यहाँ पे नेड आ चुकी है, बट नो डाउट ये नेट थोड़ी दूर रह गई, पैनिक रूम में भेजा था। अभी के लिए यहाँ पे आगे मूव करने की कोशिश हिटमैन से काफ़ी अच्छा एंगल बनाया है। अब let's see यहाँ पे कमाल करके दिखा पाते हैं या नहीं। स्प्रे आता हुआ और डाउन किया, आप जल्दी से जल्दी अपने बंदों को उठाने की कोशिश करेंगे। सूजी पेन वहाँ पे ब्लीड आउट करते हैं और यहाँ पे भाई हमारे लूट करते हुए देखने मिल रहे हैं। We are down to fifteen teams, fifty five people are alive. और वहाँ पे टोटल वॉर के सैजल ने नॉक निकाला है और रुद्रा ने भी तांडव को जी टी एक्स स्क्वाड से फाइट लेते हुए काफ़ी अग्रेसिव स्टैंड यहाँ पे रूनी को भी नॉक कर दिया है सैजल ने। नाश बंदा बनता है यहाँ पे सेंट्रॉन और वो भी नो डाउट सैजल यहाँ पे काफ़ी एग्रेसिव खेलते हुए देखने मिल रहे हैं हम लोग को। सामने से यहाँ पे हॉक की स्क्वाड आ रही है, पहली बार हमारे कस्टम में देखने मिल रही है ये स्क्वाड। Let's see यहाँ पे मूवमेंट दिया है अभी के लिए। टोटल वॉर की स्क्वाड के पास वापस जाने की कोशिश करेंगे। सौरभ ने वहाँ पे थर्टीन आर्मर के बंदे को नॉक किया है और यहाँ पे मेहम की स्क्वाड फाइट लेते हुए ग्रेवाल को मेहम ने नॉक कर दिया है। काफ़ी अग्रेसिव फाइट होते हुए जैस यहाँ पे I think last बंदे बचते हैं और नो डाउट यहाँ पे मतलब विद इन सेकेंड यहाँ पे स्क्वाड वाइप हो गई बहुत ही खतरनाक तरीके से। मेहम की स्क्वाड यहाँ पे चार किल्स के साथ थर्टीन ब्लड लाइन्स को सीधी लॉबी भेजती हुई देखने मिल रही है। अभी के लिए यहाँ पे लूट वूट कर ली जाएगी, जोन के अंदर है तो कोई भी इशू होने वाला नहीं। टीम नंबर फाइव को यहाँ पे मूवमेंट देने की काफ़ी ज़रूरत है। ओबे की स्क्वाड यहाँ पे काफ़ी आउटर में है, ब्रूजर्स की स्क्वाड यहाँ पे काफ़ी आउटर साइड में देखने मिल रही है। टीम ए एल जी को भी मूवमेंट देने की ज़रूरत। ऊपर से टीम नंबर नाइनटीन आते हुए देखने मिल रही है हम लोग को, जो कि यहाँ पे देखना होगा कुछ बहुत ही ज़्यादा वाइड रोटेशन है team A L G. Okay this one is team A L G. तो यहाँ पे देखना होगा मेरे को टोटल वॉर के सामने से जो स्क्वाड जा रही है वो टीम नंबर फोर्टीन है, जिनका नाम है टीम थंडर। ओके अभी के लिए टोटल वॉर यहाँ पे रोटेट करते हुए देखने मिल रहे हैं चारों बंदे धीरे धीरे मूवमेंट देते हुए, प्लेयर्स इनके पास में और प्लेयर यहाँ पे शूट कर दिया गया है। बान हाउस होल्ड करने की कोशिश होगी इनकी और थोड़ा सा लेट रेंडर होता हुआ बाकी चीज़ें टोटल वॉर की स्क्वाड पीछे से आते हुए अभी के लिए। और भाई क्या हो रहा है देख रहे हो आप, <laughs> खतरनाक रेंडरिंग आ रही है।
अभी सोगन की squad okay team number twenty five यहाँ पे शॉट्स लेते हुए देखने मिले सैजल यहाँ पे टीम नंबर फोर्टीन पे टीम थंडर के ऊपर शॉट्स लेने की कोशिश। व्हीकल निकाल लिया आई थिंक अपनी लूट यहाँ पे छोड़ के आगे मूव करके यहाँ पे नॉक निकालना चाहेंगे बट सामने में यहाँ पे बंदे जाते हुए ओके फॉल बैक किया अभी के लिए, बंदे यहाँ से निकल चुके हैं। टीम नंबर फोर्टीन यहाँ पे आ भिड़ी है सूजी की स्क्वाड से, सामने में यहाँ पे देखने मिल रहे हैं उनके बंदे अभी के लिए और ब्रूट गेमिंग यहाँ पे अभी के लिए आई I don't think कि इनके पास इन्फो ओके यहाँ पे एंगल बनाने की कोशिश स्टार्टिंग से ही अभी के लिए देखना होगा यहाँ पे फोर्टी नंबर स्क्वाड टीम थंडर को कैसे ये फाइट में एंगेज करते हैं। सामने में यहाँ पे बंदे आ चुके हैं धीरे धीरे ये बंदे अभी थोड़ी देर के लिए इनको पता नहीं आए थे क्योंकि ब्रो आर्मी यहाँ पे व्हीकल में बैठे हुए हैं और सामने में डेडपुल यहाँ पे चेक करने की कोशिश। टोटल वॉर के मर्सी को यहाँ पे डाउन किया है व्हीकल से और फाइट यहाँ पे इंटरेस्टिंग होती हुई। सामने से यहाँ पे बेबी ग्रूट को नॉक कर दिया, थॉर रेगनारॉक को नॉक कर दिया है। पाँच के लिए यहाँ पे सैजल के ऑलरेडी हो चुके हैं। द मी को भी नॉक कर दिया है यहाँ पे एफपीपी स्विच करके। डायटोना को भी पिक करेंगे सैजल और भाई सैजल का जो गेम प्ले है खतरनाक होता हुआ तीन किल निकाले इस फाइट में। अभी के लिए मर्सी को रिवाइव देते हुए बहुत ही खतरनाक गेम खेलते हुए यहाँ पे सैजल ओपी गेम प्ले कल ग्यारह किल निकाले थे इस बंदे ने। क्या ही गेम प्ले खेल रहा है ये आजकल, बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव खेल रही है टोटल वॉर की स्क्वाड और पीछे से टीम एएलजी मूव करते हैं जोन के अंदर। जोन अब नीचे की तरफ बन चुका है। क्वारी घटका और पोचिंकी का कुछ पार्ट और फेरी पियर प्रीमोस के यहाँ पे जोन के अंदर। बाकी जॉर्जो से बंदों को मूव करने की ज़रूरत, रोजॉक से और फार्म्स की साइड से भी यहाँ पे जो पोटैटो हाउसेज है, बान हाउस सारा लीव करना पड़ेगा आपको फिलहाल के लिए। देखना होगा यहाँ पे क्या गेम प्ले होता है। बारह स्क्वाड बचती है, forty eight peoples are alive still now. और अब यहाँ पे हैरिस की स्क्वाड यहाँ पे जोन के अंदर मूव लगभग कर चुकी है। ईएससी की स्क्वाड को भी यहाँ पे जोन के अंदर आना है। छः किल्स इनिशियल किल्स निकाले थे बंदों ने। फिलहाल के लिए यहाँ पे टू का स्ट्रेटेजी यूज़ करते हुए और यहाँ पे नूबी के ऊपर जरूर शॉट लेने की कोशिश की जाएगी, बट नो डाउट यहाँ पे कोई भी शॉट्स कनेक्ट नहीं होता हुआ। पीछे से यहाँ पे बंदे आ रहे हैं। Team number nineteen is now in difficulty. Yatish के ऊपर भी शॉट्स लिए जा सकते थे, बट नो डाउट यहाँ पे लीव करते हुए अभी के लिए जोन का रोटेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट। जोन यहाँ पे one minute fifty six second में बनेगा। कुछ ही देर में यहाँ पे हम लोग को काफ़ी सारी फाइट देखने मिल सकती है। मार्क की स्क्वाड यहाँ पे जो हमारे थंडर की स्क्वाड है, इनके व्हीकल को पूरी आग लगा दी गई है। अभी के लिए यहाँ पे जोन के अंदर जाने की कोशिश और हिटमैन यहाँ पे पूरा स्प्रे लेने की कोशिश करते हुए डेडपुल को वहाँ पे नॉक किया है और अभी के लिए बान हाउस में जाके अपने बंदों को बचाने की कोशिश की जा सकती है। स्प्रे आएगा फिलहाल सूजी के हिटमैन का और यहाँ पे डेडपुल आई थिंक वाइप हो जाएंगे। और जी हाँ, यहाँ पे ब्रूट गेमिंग वाईटी अपने किल सिक्योर करते हुए उधर की हॉक की स्क्वाड टोटल वॉर की स्क्वाड से यहाँ पे जा भिड़ी है और अभी के लिए रीडॉट को नॉक कर दिया गया है। फिलहाल यहाँ पे सैजल रिवाइव देते हुए पीछे से हॉक यहाँ पे ऊपर से फाइट ले रही है।
थोड़ा सा रोटेशन यहाँ पे क्लोजिंग करने की कोशिश हॉक के स्क्वाड से, सामने से स्प्रे आता हुआ काफ़ी अच्छा हॉक के यहाँ पे मॉफिस को यहाँ पे डाउन किया है। और I don't know यहाँ पे स्क्वाड थोड़ा रोटेट करके जाने की कोशिश करिए, नो डाउट वहाँ पे वाइप तो हो जाएंगे बंदे, बट यहाँ पे एक बंदा फालतू का लूज़ किया और कोई मतलब इस बात का बनता नहीं था। फिलहाल के लिए यहाँ पे एंगल्स निकालते हुए टोटल वॉर के व्हीकल बच करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे टोटल वॉर यहाँ पे व्हीकल बच कर रही है। फिलहाल के लिए मर्सी के शॉट्स आते हुए अभी के लिए मॉफिस को यहाँ पे फिनिश करने की कोशिश हो सकती है उनकी, और जी हाँ वही करने की कोशिश करते हुए बिल्कुल। फिलहाल यहाँ पे अभी के लिए हॉक के बंदों को यहाँ पे वेट किया जाएगा। अभी के लिए स्प्रे आता हुआ एरिस को यहाँ पे नॉक करेंगे मर्सी, नो डाउट काफ़ी अच्छा स्प्रे, और कवर जाके यहाँ पे रीलोड करने की कोशिश, हील करने की ज़रूरत फिलहाल के लिए थोड़ी सी। अभी हॉक के ऊपर रश देखने मिल सकता है, स्मोक स्पैम कर दिया गया, मॉप्स वहाँ पे फिनिश करते हुए मयंक मखीजा को यहाँ पे नॉक किया है। और ये किस साइड नॉक हो रहे हैं, यसी डिबाला ने नॉक किया है, बुचर ने I am cube को नॉक किया है। लॉकडाउन की squad I think is now in extinction. और फिलहाल के लिए मेहम की स्क्वाड यहाँ पे क्लोजिंग करते हुए फिलहाल के लिए काफ़ी बूम बाम होता हुआ मर्सी को यहाँ पे नॉक कर दिया। और भाई खतरनाक टाइप से मर्सी का स्प्रे अभी के लिए भुप्पी भाई ने स्नेक इन किया, दो बंदे नॉक हो चुके हैं। फिलहाल के लिए रीडॉट यहाँ पे ओपन से आते हुए रीडॉट के ऊपर स्प्रे लेने की कोशिश और लिटरली ट्वेंटी एच पी बचते हुए हॉकाई यहाँ पे पता नहीं कहाँ है। सैजल रुद्रा का काफ़ी अच्छा नॉक मेहम की स्क्वाड के आखिरी बंदे हॉकाई एज यूजुअल काफ़ी पीछे रहते हुए, बट नो डाउट यहाँ पे दो बंदों एक एक करके यहाँ पे फिनिश ऑफ कर रहे हैं। जो यही ऐसा गेम प्ले मज़ा नहीं आता यार, फिनिश ऑफ नहीं करना चाहिए अपने बंदों को, यहाँ पे चांस दो। सैजल यहाँ पे ओपन में आ चुके हैं, हॉकाई नो डाउट फिनिश हो सकते थे बट ट्वेंटी एच पी बचते हुए फिलहाल के लिए काफ़ी पीछे रह गए थे। अगर साथ में जाते हैं यहाँ पे तो कुछ सीन बना सकते थे अपनी टीम के लिए, बट इतना ज़्यादा फ्लैंक और वाइड रोटेशन यहाँ पे डिफिकल्टी देता हुआ अभी तक हील नहीं किया, सिर्फ स्मोक स्पैम कर रहे थे, तो अब हील करने की ज़रूरत सैजल आ चुके हैं यहाँ पे। और I think यहाँ पे हॉकाई का गेम कभी भी फिनिश हो सकता है फिलहाल के लिए। ओके सैजल यहाँ पे वाइप करते हुए आरटीवी की स्क्वाड टीम में हम is down right now, काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव स्टैंड लिया था बट उनकी टीम के लिए ये थोड़ा गलत साबित होता हुआ। टोटल वॉर की स्क्वाड यहाँ पे चौदह किल्स निकाल चुकी है फिलहाल के लिए। और अभी यहाँ पे team number seventeen four arms की स्क्वाड के पास में यहाँ पे काफ़ी सारा फाइट देखने मिल सकता है। टीम नंबर सिक्स उनके ऊपर में जो कि सूजी की स्क्वाड है, अभी तक पोचिंकी लीव नहीं किया इन बंदों ने, और अब यहाँ पे अभी भी अंदर हैं वैसे तो, तो I don't think कि यहाँ पे मूवमेंट देखने मिल सकता है। और सूजी के हिटमैन यहाँ पे ओपन से आते हुए व्हीकल यहाँ पे शॉट्स आएंगे लेवी के, let's see यहाँ पे शॉर्ट स्प्रे जाता है या नहीं। और सिंगल शॉट लेने की कोशिश यहाँ पे व्हीकल में मैं पहली बार ऐसा देख रहा हूँ अपने इस कस्टम में कि कोई सिंगल शॉट ले रहा है, क्योंकि अधिकतर आप स्प्रे ही देखते हो। और सूजी की स्क्वाड यहाँ पे जा भिड़ी है टीम ओके थंडर के सामने, और अभी के लिए टीपीपी लेते हुए बंद है, बट माइनस के थैनस को पिकअप किया है। यहाँ पे ब्रूट को पिकअप कर सकते थे बट नो डाउट यहाँ पे ब्रूट का काफ़ी अच्छा रिवर्स फायर और अभी के लिए लास्ट बंदे बचते हैं। हनी हमारे टी ई जेड के स्प्रे डाउन करने की कोशिश एडीएस खोल के और यहाँ पे स्क्वाड वाइप कर दी है टीम ठंडा की फ़िलहाल के लिए। अब यहाँ पे जोन के अंदर थोड़ा सा और ज़्यादा भसड़ होने लिए साउंड थोड़ी डाउन कर दी जाए और फोर आर्म्स के लेवी वहाँ पे अभी तक फोर आर्म्स यहाँ पे इनिशिएटिव ले सकती थी अगर लेना चाहती तो थर्ड पार्टी यहाँ पे काफ़ी अच्छा बन सकता था, बट नो डाउट यहाँ पे अपना कवर नहीं छोड़ना चाहेंगे। फिलहाल के लिए thirty two peoples are live, काफ़ी अच्छी मैच होते हुए यहाँ पे टी टोटल वॉर की स्क्वाड यहाँ पे कंप्लीट स्क्वाड के साथ फोर्टीन किल्स के साथ अपना पूरा डोमिनेटिंग मोड में यहाँ पे एज यूजुअल और फोर आर्म्स की स्क्वाड यहाँ पे सामने में उनके लेफ्ट साइड में हम लोग को टीम नंबर 18 देखने मिल रही है। टीम तांडव अभी तक के लिए कुछ फाइट खास फाइट नहीं दिखाई है, बट ऑर्चिड की स्क्वाड वहाँ पे फाइट लेते हुए सामने में यहाँ पे Harris team A L G I think getting a one knock from them side और अभी के लिए ऑर्चिड की स्क्वाड थोड़ा रश करते हुए देखने मिल रही है। माल के नूबी को यहाँ पे नॉक करने की कोशिश हो सकती है। फैंग का काफ़ी अच्छा यहाँ पे क्रिश का यहाँ पे फैंग के ऊपर अच्छा स्प्रे, बट थोड़ा सा यहाँ पे शॉर्ट्स आता हुआ ऑर्चिड के 24 को रिवाइव मिल चुका है यहाँ पे बंदों को। सामने से यहाँ पे माल नूबी यहाँ पे नॉक निकालते हुए असुरा यहाँ पे I think आखिरी बंदे बचेंगे नो डाउट और क्रिश के ऊपर स्प्रे आता हुआ बट ट्रेड देने की कोशिश, क्रिश को यहाँ पे फिनिश करने की कोशिश होगी उनकी और काफ़ी अच्छा ट्रेड फिर से माल नूबी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लो यहाँ पे सामने में क्रिश बट रिवाइव पकड़ लिया। अभी के लिए नेट ट्राई किया जाएगा इनसे और प्री नेट यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्री नेट और गन भी नहीं पकड़ रहे। I don't know what he want to do, बहुत पीछे था इनका नेट और नॉक नहीं निकालता और क्रिश को यहाँ पे काफ़ी अच्छा नूबी का रिवाइव। फिलहाल के लिए असुरा यहाँ पे बहुत सारी गलतियाँ करते हुए और डाउन करने की कोशिश होगी उनकी। हैरिश यहाँ पे एंगल बनाए बैठे हैं और फिलहाल के लिए ये वाला नेट भी ओके अपने ऊपर ही नेट डाल रहे हैं I think, I don't know. पीछे यहाँ पे टीओजी के असुरा मूव करते हैं और शीट की स्क्वाड से और अभी के लिए 29 पीपल्स are alive अब और नौ टीम यहाँ पे बचती है और भी फाइट्स यहाँ पे काफ़ी सारी चल रही है और यहाँ पे थोड़ा सा कैंपिंग का गेम होने वाला है। जोन के लिए मूवमेंट देना दोनों ही स्क्वाड को ज़रूरी, बट कोई भी मूवमेंट हम लोग को अभी नहीं देखने मिल रहा है फिलहाल। सोगन की स्क्वाड ओबे यहाँ पे आते हुए जोन के अंदर काफ़ी देर से इस स्क्वाड के ऊपर मेरी नज़र ही नहीं गई क्योंकि यहाँ पे कोई भी फाइट एंगेजमेंट नहीं लिया था ईएससी की स्क्वाड यहाँ पे टोटल वॉर के सामने में। और let's see यहाँ पे फाइट, ये फाइट काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, काफ़ी मज़ा आने वाला है नो डाउट। अगर ईएससी की स्क्वाड यहाँ पे और दोनों स्क्वाड एक दूसरे को स्पॉट कर लेती है तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। टोटल वॉर की स्क्वाड अभी के लिए लूट करते हुए एट that बान हाउस पीछे में व्हीकल लगा दिया गया है और अभी के लिए पूरी लूट यहाँ पे करने की कोशिश फोर आर्म्स की स्क्वाड यहाँ पे पीछे से आते हुए देखने मिल रही है और ईएससी की स्क्वाड यहाँ पे I think इनको इनको आ चुका है। फोर आर्म्स की स्क्वाड के ऊपर स्प्रे लेके यहाँ पे गलती की जा सकती है जैंग से क्योंकि राइट साइड में यहाँ पे स्क्वाड है और स्प्रे ले लिया है। टोटल वर्क की squad is now on alert. अभी के लिए यहाँ पे डाउन करना थोड़ा हार्ड। रुद्रा के ऊपर स्प्रे आएगा नो डाउट, रुद्रा को काफ़ी अच्छा स्प्रे यहाँ पे बुचर यहाँ से पीछे से ट्रेड लेते हुए हॉक के बंदे को वहाँ पे सोगन जियूस ने यहाँ पे नॉक किया। ओबे की स्क्वाड की फाइट चलते हुए अभी के लिए पीछे से आते हुए यहाँ पे बंदे और बहुत ही ज़्यादा लो हैं। और नो डाउट लीजन को पिकअप किया डिबाला ने ईएससी बहुत ही अच्छा गेम प्ले दिखाते हुए व्हीकल यहाँ पे लगा दिया गया बट फोर आर्म्स की स्क्वाड कभी भी खत्म हो सकती है। काफ़ी अच्छा स्प्रे आता हुआ ऊपर से सुमित का। डिबाला यहाँ पे डाउन करेंगे फोर आर्म्स की squad is wipe in seconds right now और पीछे हॉक की स्क्वाड की भी फाइट हो चुकी है। ईएससी डिबाला यहाँ पे लीजन को नॉक कर दिया है लेवी को नॉक कर दिया है। पीछे से थर्ड पार्टी करने की कोशिश I think थी। और ओके यहाँ पे पीछे डाउन करते हैं लोन वुल्फ को डिबाला भाई क्या ही गेम प्ले दिखाते वाइप कर दिया भाई बंदे को बहुत ही तेज यहाँ पे ईएससी की स्क्वाड बारह किल्स निकाल चुकी है। टोटल वर्क की स्क्वाड यहाँ पे आ सकती है फायर शॉट सुन के अभी के लिए यहाँ पे स्पॉट करने की कोशिश की जाएगी जी टी एक्स थैनोस को। राइट साइड से टोटल वर्क की स्क्वाड यहाँ पे अभी के लिए स्पॉट करने की कोशिश, बहुत ही अच्छा यहाँ पे नॉक निकाला था दोनों बंदों को, अभी फिनिश नहीं किया है लेवी और लीजन I think okay वहाँ पे फोर आर्म्स की स्क्वाड की फाइट थी। डिबाला को यहाँ पे नॉक डाल दिया गया है। ओ नो लो थे वो। अभी के लिए हील पॉप कर लिया गया है। स्प्रे नॉक करने की कोशिश होगी। जी टी एक्स थैनॉक्स यहाँ पे गेम बिगाड़ सकते हैं। राइट साइड से शॉट्स आते हुए काफ़ी सारे टोटल वॉर की स्क्वाड यहाँ पे देखना होगा क्या कुछ कमाल करके दिखा पाती है। मेंटल के राहुल यहाँ पे देखने मिल रहे हैं। और डिबा मर्सी को फिर से नॉक डाल दिया है डिबाला ने। अभी तक लेकिन ईएससी की स्क्वाड रश नहीं कर रही है। काफ़ी ज़्यादा नॉक कर चुके हैं। जी टी एक्स थैनॉक्स वहाँ पे काफ़ी लो पड़े हुए। और यहाँ पे बहुत ही उम्दा फाइट देखने मिल रही है हम लोग को फ़िलहाल। सामने में यहाँ पे मर्सी को रिवाइव दिया जा रहा है और ईएससी की स्क्वाड काफ़ी कमाल गेम प्ले दिखाते हैं। जीटीएक्स के थैनोस को नॉक कर दिया है, सामने में मेंटल को यहाँ पे डाउन करने की कोशिश होगी। डिबाला यहाँ पे नॉक होते हुए स्प्रे आता हुआ, बट बॉडी कवर दे दिया यहाँ पे थैनक्स को, वहाँ पे पिकअप कर रहे हैं। मेंटल को यहाँ पे नॉक करने की जरूरत, मेंटल यहाँ पे स्नेकिंग करके काफ़ी क्लोज आ चुके हैं। एक आध बंदे को यहाँ पे खाने की कोशिश हो सकती है। टीम नंबर एटीन यहाँ पे तांडव देखना होगा क्या यहाँ पे कमाल करके दिखा पाते हैं। जैंक यहाँ पे ओपन से मूव करते हुए राहुल के सामने में स्पॉट नहीं किया बट कर लिया एट the and और चौदह किल्स निकाल चुकी है यहाँ पे ईएससी की स्क्वाड। दोनों ही स्क्वाड बहुत ही टक्कर की। टोटल वॉर भी 14 किल्स पे, ईएससी भी टोटी टोटल 14 किल्स पे। देखना होगा यहाँ पे कौन सी टीम चिकन डिनर ले जाती है। सूजी की स्क्वाड पीछे से आते हुए देखने में जोन के अंदर एंटर करने की कोशिश रहेगी उनकी। और we are down to six teams. काफ़ी मज़ा आ रहा है भाई, क्या ही गेम प्ले हुआ है। हॉकी स्क्वाड पीछे से आते हुए अभी के लिए ओबे की स्क्वाड को वाइप किया था, बट माल टीम एएलजी उनके सामने में अभी के लिए शॉर्ट्स वॉर्ट्स आ रहे हैं उनके ऊपर। ओके नहीं, ओबे की स्क्वाड यहाँ पे वाइप नहीं हुई है, बट हॉक यहाँ पे डाउन होते हुए अभी के लिए माल टीम एएलजी यहाँ पे देखना होगा। पीछे लेफ्ट साइड उनके यहाँ पे हम लोग को देखने मिला ईएससी का स्क्वाड। शॉट्स उनके यहाँ पे आ सकते हैं बंदे। फिलहाल यहाँ पे हॉक के बंदे को नॉक किया है, फिनिश करने की पूरी कोशिश रहेगी क्रिश की, बट यहाँ पे आगे से ईएससी का शॉट्स आते हुए ईएससी यहाँ पे दोनों साइड फाइट लेना चाह रही है, टोटल वॉर के साइड भी और यहाँ पे एएलजी की स्क्वाड से भी अभी के लिए, बट बंदे यहाँ पे सैंडविच हो सकते हैं। 21 पीपल are alive और आप देख सकते हैं जोन कितना छोटा हो चुका है। क्या ही मज़ा आ रहा होगा बंदों को अभी फिलहाल के लिए। अभी अंदर आने की कोशिश होगी टोटल वॉर की और यहाँ पे नॉक निकालते हुए ओ एन बुचर यहाँ पे अभी के लिए रश करते हुए एएलजी की स्क्वाड पे। बुचर यहाँ पे नॉक हो गए हैं फिलहाल के लिए। अभी यहाँ पे रिवाइव देने की जरूरत हॉक और यहाँ पे दो स्क्वाड लड़ते हैं। डिबाला यहाँ पे जो गेम प्ले दिखाया है ये बंदा, मज़ा ही आ जा रहा है भाई, क्या ही गेम प्ले दिखा रहा है। छह किल निकाल चुके हैं। स्नाइपर से जो कमाल किया है यहाँ पे बुचर को यहाँ पे रिवाइव मिलता है, बट यहाँ पे ट्रेड जरूर आएगा। अभी के लिए यहाँ पे फुल ऑन अग्रेशन रश कर दिया गया है, डाउन करते हुए दो बंदे नॉक है। एएलजी के नूबी को रिवाइव मिल चुका है, बट यहाँ पे हैरिस आखिरी बंदे अगर मैं बोलूँ, हैरिस और नूबी यहाँ पे बचे हुए हैं और फुल ऑन एग्रेशन घुसते हुए फिलहाल के लिए यहाँ पे पत्थर का कवर बना हुआ है, बट यहाँ पे पूरी स्क्वाड का यहाँ आना ज़रूरी, नूबी को यहाँ पे नॉक करना ज़रूरी, एफपीपी का स्विच और पीछे से शॉट्स आएंगे ज़रूर, बट यहाँ पे वाइप कर दिया गया है एएलजी को, उनका जगह लेते हुए लूट करने की ज़रूरत। ईएससी के बंदे यहाँ पे 18 किल्स निकाल चुके हैं। सुमित वहाँ पे नूबी को फिनिश किया था अभी के लिए, बट आगे मूव करती है स्क्वाड्स, ओबे की स्क्वाड के ऊपर फाइट लेने की कोशिश की जाएगी। काफ़ी अच्छा यहाँ पे हील करते हुए अभी के लिए सुमित, और लेट्स यहाँ पे टोटल वॉर की स्क्वाड जोन के अंदर है अभी के लिए, और अभी के लिए वही कंपाउंड होल्ड किया है। सामने में उनके देखने मिल रही है एक स्क्वाड, और यहाँ पे शोगन को डाउन कर दिया डिबाला ने। अलग लेवल का गेम इस बंदे का आज, पाँच पाँच छः किल ऐसे खतरनाक। ऑन बुचर अभी सब सबसे नीचे में, बट मर्सी ने वहाँ पे सेवन सेकेंड मैजिक को, मैजिक्स ओपी को डाउन किया है और सूजी हिटमैन को भी डाउन कर दिया है, बट ये वाली फाइट अभी होने वाली है तो we can't miss this one right now. और यहाँ पे फिर से रश करते हुए पूरे ही बंदे अभी के लिए यहाँ पे घुस घुस के नॉक किया जा रहा है। लेफ्ट साइड में डिबाला थोड़े से लो हो चुके हैं और अब यहाँ अभी के लिए यहाँ पे हील करते हुए टोटल वॉर वर्सेस यहाँ पे देखने मिल रहा है हम लोग को 21 किल निकाल चुकी है ईएससी की स्क्वाड, और यहाँ पे टोटल वॉर ने भी एक स्क्वाड वाइप किया सूजी की स्क्वाड को। तो लेट्स सी यहाँ पे क्या कितने 18 किल्स हो चुके हैं, 11 किल यहाँ पे फिर से आज सैजल के। लेट्स सी यहाँ पे क्या होता है, ईएससी वर्सेस टोटल वॉर का है। आप लोग को क्या लगता है यहाँ इस पॉइंट पे कमेंट करके ज़रूर बताना। कई कई खतरनाक भाई, टोटल डोमिनेशन पूरा सर्वर ये दोनों स्क्वाड ने वाइप किया है और अभी जोन के अंदर में देखने मिल रहे हैं। ईएससी की स्क्वाड को जोन के अंदर आने की ज़रूरत फिलहाल के लिए अब यहाँ पे मूवमेंट दिया जाएगा। Total war versus ESC fight यहाँ पे अगर टोटल वॉर यहाँ पे चिकन डिनर ले जाती है तो नो डाउट यहाँ पे टोटल इनके भी 21 किल्स हो सकते हैं। फिलहाल के लिए जोन के अंदर मूव करते हुए हमारी स्क्वाड 888 एमएस का पिंग दिखा रहा है। आप रिकॉर्ड कर रहे हो ना? नहीं कर रहे हो? करो ना रिकॉर्ड, ऊपर से ऑन करो। टोटल वॉर के स्क्वाड के पीछे में आने की कोशिश क्या किया जाए। ओके, पेन वापस आ चुका है। अभी के लिए यहाँ पे टोटल वॉर की स्क्वाड से फाइट लेने की कोशिश होगी। सामने में यहाँ पे टोटल वॉर की स्क्वाड भी थोड़ा सा रोड स्प्रेड होने की ज़रूरत है इनको, क्योंकि एक जगह एकोमोडेटेड है और अभी तक वही एंगल निकालते हैं। थोड़ा सा डेप्थ का एरिया, थोड़ा सा डिसएडवांटेज हो जाएगा, आगे के रिज यहाँ पे होल्ड की जा सकती थी, बट ई एस सी सुमित यहाँ पे आ चुके हैं और I think They know where the squad is. Total war की स्क्वाड के ऊपर यहाँ पे चारों तरफ से एंगल बनाने की कोशिश की जाएगी। जैंक यहाँ पे आगे जाते हुए सैजल यहाँ पे पिक ऑफ कर सकते हैं जैंक को नो डाउट, क्योंकि अभी अलग एंगल में बैठे हुए हैं। फिलहाल के लिए सैजल का पर्सपेक्टिव देखने की ज़रूरत। पीछे अभी भी इनको लग रहा है ईएससी की स्क्वाड पीछे है, बट यहाँ पे पीछे से आते हुए रुद्रा यहाँ पे स्पॉट करने की ज़रूरत, अभी तक कोई भी स्पॉटिंग हुई नहीं। I think he has spotted right now. अभी के लिए यहाँ पे ईएससी की स्क्वाड काफ़ी स्प्रेडेड। टोटल वॉर रुद्रा यहाँ पे देखना होगा क्या यहाँ पे हम लोग को कमाल करके दिखा पाते हैं। सामने में यहाँ पे ईएससी की स्क्वाड फोर we four का सिचुएशन। और प्लीज़ गाइज यहाँ पे कमेंट करके बताओ आपको क्या लग रहा है कौन सी टीम यहाँ पे चिकन डिनर ले जा सकती है। फिलहाल यहाँ पे मेरे हिसाब से जोन के अंदर है यहाँ पे टोटल वॉर ईएससी की स्क्वाड को यहाँ पे जोन के अंदर आने की ज़रूरत। रुद्रा ने यहाँ पे स्पॉट कर लिया है जोन का जो एडवांटेज यहाँ पे टोटल वॉर उठा सकती है। रुद्रा राइट साइड से एंगल बनाने की कोशिश करेंगे, ईएससी के डिबाला आगे मूव करने की कोशिश करते हुए फिलहाल के लिए, बट यहाँ पे पिक ऑफ किया जा सकता है। काफ़ी अच्छा एंगल मिल गया अब टोटल वॉर को, नो डाउट। पीछे का एंगल अब इनको पता है कि कोई स्क्वाड होने वाली नहीं है। सैजल का यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैंक और अब यहाँ पे कवर में जाने की कोशिश, राइट साइड से भी एंगल देखने की कोशिश करें। दोनों स्क्वाड को अगर ये बात पता है कि दो ही स्क्वाड बची है तो यहाँ पे अच्छा सीन हो सकता था। रुद्रा के सामने व्हीकल लेके आते हुए गलती हो सकती थी इनकी और डिबाला यहाँ पे जंप किया है। फिलहाल के लिए एंगल बना लिया अपना कवर बनाते हुए सामने में यहाँ पे फाइट देखने मिलेगी। सैजल का रोटेशन यहाँ पे थोड़ा क्रूशल हो सकता था, देखने की बात होगी। जैंक ने यहाँ पे स्वॉट कर लिया, सैजल को यहाँ पे नॉक कर दिया गया है। Strongest player from his team अभी के लिए यहाँ पे फिनिश ऑफ भी कर दिया विद इन सेकेंड, बट यहाँ पे मर्सी को नॉक किया, बट नेड आता हुआ कमाल का। फिलहाल के लिए दोनों स्क्वाड काफी अच्छा पोजीशन में, डिबाला और जैंग दोनों नॉक है। टू we to का सिचुएशन I think. Rudra यहाँ पे ओपन में जाने की कोशिश करें, रिवाइव देने की कोशिश करेंगे। बुचर यहाँ पे आगे इनिशिएटिव लेते हुए फिलहाल के लिए रिवाइव देने पे जाना चाहिए था इनको, थोड़ा सा लेट करते हुए। पीछे से यहाँ पे सुमित का अभी भी यहाँ पे बुचर रिवाइव नहीं दे रहे हैं और आगे भी इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं, पता नहीं यहाँ पे क्या करना चाहते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पे टोटल वॉर की स्क्वाड वापस रिक्रूट होते हुए मर्सी को यहाँ पे रिवाइव देने की जरूरत, पीछे यहाँ पे फॉल बैक किया है, पता नहीं क्यों यहाँ पे आगे एग्रेशन दिखाना चाहिए था। सामने में यहाँ पे रुद्रा अकेले होल्ड करते हुए ईएससी के डिबाला यहाँ पे हील हो चुके हैं, बट जैंक को रिवाइव देने की जरूरत। स्मोक यहाँ पे आते हुए जैंक को यहाँ पे रिवाइव देने की जरूरत है, डिबाला यहाँ पे हील करते हुए पीछे में यहाँ पे तीनों बंदे वापस खड़े हो चुके हैं। फोर we three का सिचुएशन बना चुके हैं अपने लिए ईएससी के जैंक, बट अभी भी लो हैं। डिबाला यहाँ पे रिवाइव नहीं दे रहे हैं, अब रिवाइव पे वापस आ चुके हैं। टोटल वॉर की स्क्वाड यहाँ पे थोड़ा सा स्प्लिट होते हैं। बुचर के लिए राइट साइड का एंगल यहाँ पे क्रूशियल होगा। मर्सी यहाँ पे फ्लैंक करते हुए देखने मिल रहे हैं, लेफ्ट साइड से यहाँ पे हील कर रहे हैं अभी के लिए, बट यहाँ पे बुचर के ऊपर यहाँ एंगल निकाल सकते हैं। Let's see यहाँ पे क्या होता है। सुमित यहाँ पे पीछे में बैठे हुए हैं कि रिच के ऊपर अगर कोई चढ़ेगा तो स्प्रे देने की कोशिश होगी। बुचर यहाँ पे फॉल बैक कर रहे हैं फिलहाल के लिए। यहाँ पे रिक्रूट हो गई है टीम और नेड यहाँ पे ट्राई करते हुए डिबाला का अच्छा हुआ यहाँ पे पीछे मूव कर गया, बुचर नहीं तो नेड आ सकता था जरूर। टोटल वॉर की स्क्वाड यहाँ पे अभी के लिए आगे मूव करते हुए स्नेकिंग करके अभी यहाँ पे जैंग को स्पॉट कर लिया मर्सी ने और let's see यहाँ पे क्या कुछ कमाल करके दिखा पाते हैं। सैजल जो स्ट्रॉन्गेस्ट कंटेंडर थे इनकी टीम से वो यहाँ पे वाइप हो गए, तो प्रेशर काफ़ी ज़रूर होगा उनके एंटी फ्रैगर यहाँ पे डाउन हो गए हैं सबसे पहले। लेफ़्ट साइड से सुमित जो पीछे होल्ड किया था वो बहुत अच्छा एंगल निकालते हुए, बट यहाँ पे जैंक को लो कर दिया गया। जैंक यहाँ पे वापस निकिन करेंगे, पीछे जाने की कोशिश, हील करने की जरूरत। पीछे से लेफ़्ट साइड से यहाँ पे स्प्रे आता हुआ रुद्रा को डाउन करने की कोशिश, बुचर को यहाँ पे नॉक कर दिया गया रुद्रा से। काफी अच्छा, बट काफी अच्छा ट्रेड आता हुआ यहाँ पे नो डाउट डिबाला का। अभी के लिए यहाँ पे काफी क्रूशियल गेम प्ले। मर्सी को भी नॉक कर दिया गया है, कभी भी गेम यहाँ पे खत्म हो सकता है। आगे इनिशिएटिव लेते हुए रीडॉट को स्पॉट करने की कोशिश, बट यहाँ पे कवर में जाते हो और यहाँ पे रीडॉट को डाउन करके ईएससी की squad will get that fucking chicken dinner. यहाँ पे मजा ही आ गया, क्या गेम प्ले था। और भाई किल्स की यहाँ पे बौछार हो गई, नौ नौ अठारह सात छब्बीस किल के साथ यहाँ पे चिकन डिनर ले जाते हुए हमारी ईएससी की स्क्वाड। बहुत ही गजब का गेम प्ले यहाँ पे डिबाला, सुमित, जैंक, बुजर का। अभी के लिए टोटल वॉर की स्क्वाड ने भी कुछ कम नहीं खेला, सेकंड पोजीशन पे आए विथ 18 किल्स I think, या 18 किल्स के साथ सेकंड पोजीशन पे आते हुए ओबे की स्क्वाड थर्ड पोजीशन पे आए विथ 2 किल्स। बट यहाँ पे थर्ड टीम यहाँ पे सूजी की स्क्वाड ने भी काफ़ी अच्छा 8 किल्स का गेम दिखाया हम लोग को, fourth position they will get. और बाकी के स्टैट्स यहाँ पे उतने खास नहीं, बट काफ़ी सारी टीम ने यहाँ पे मेहनत की। टीम में हम यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अर्ली एग्जिट देखने मिला हम लोग को काफ़ी दिनों बाद, क्योंकि हर दिन हम लोग देखते थे आउटर जोन से रोटेशन करके आखिरी में जोन कट करने की कोशिश की जाती थी, बट आज थोड़ा गेम फॉर्मेट चेंज किया इन्होंने। ब्रूजर्स की स्क्वाड भी यहाँ पे 13 ब्लड लाइंस भी बहुत ही जल्दी विद इन सेकेंड वाइप हो गई वहाँ पे, आपने देखा होगा जैसे। और भाई मिस्टीरियस की स्क्वाड को I think Pochinki में या पोचिंकी के आसपास यहाँ पे फाइट हुई थी इनकी। और बाकी यही था आज का गेम प्ले। अगर आपने एंजॉय किया हो तो please do like share subscribe और कमेंट करके बताइए आपको क्या तगड़ा यहाँ पे क्या चीज़ अच्छी लग रही है, क्या ख़राब लग रही है, जो भी जैसा भी सीन होगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए। वीडियो की क्वालिटी, ऑडियो की क्वालिटी, सारी चीज़ें यार बताया करो, नहीं तो फिर बार बार यहाँ पे समझ नहीं आता क्या चेंज किया जाए क्या नहीं। तब तक के लिए इसी के साथ एंड करते हैं। Hope you guys are doing fine. So let's end this video right now.